नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आप सभी का स्वागत है। बिहार शिक्षक भर्ती फेज़ थ्री को लेकर के एक से पाँच के लेवल का तो पहले ही जो रोस्टर था वो क्लियर हो चुका था टोटल सीटों को लेकर के, जहां पर अट्ठाईस हज़ार सीटें फाइनल ना होकर के पच्चीस हज़ार के समथिंग में जो सीटें थी वो फाइनल हुई थी, जिसमें जो पद थे वो पच्चीस हज़ार पाँच सौ पाँच थे एक से पाँच के लेवल को लेकर के। छः से आठ को लेकर के जो खबर थी कि छः से आठ का जो रोस्टर है वो चार नवंबर तक हर हाल में कंप्लीट हो जाएगा, परंतु चार की जगह आज छः नवंबर हो गया है और फाइनली आपका रोस्टर जो है वो मिल गया है। तो कितनी सीटों को लेकर के मिला है उसकी बात इस वीडियो में करते हैं। तो टी आर ई थ्री परीक्षा के रिजल्ट से जुड़ी खबर, एक से पाँच के बाद अब छः से आठ का भी आयोग को मिला रोस्टर। और यहाँ पर जो टोटल पोस्ट की संख्या की बात की गई है वो है अट्ठारह हज़ार चार सौ, इससे ज़्यादा रिक्तियाँ का मिला है रोस्टर। यहाँ पर देखिए तो एग्जैक्ट डाटा की बात भी की गई है, पर उसके आगे एक वर्ड भी जोड़ दिया गया है कि इससे ज़्यादा रिक्तियाँ, मतलब अट्ठारह हज़ार चार सौ से ज़्यादा ही हैं, इससे कम नहीं है। और छः से आठ के लेवल पर जो पोस्ट टोटल निकली थी वो उन्नीस हज़ार के समथिंग में थी, उन्नीस हज़ार छः सौ पैंतालीस के करीब। तो वहाँ पर जितनी टोटल स्टार्टिंग में सीटें थीं उतने ही टोटल पद अब रोस्टर में आपको देखने को नहीं मिल रहा है। जैसे अगर आप देखेंगे एक से पाँच के लेवल पर तो वहाँ पर अट्ठाईस हज़ार छब्बीस सीटें थीं जब आपका नोटिफिकेशन निकाला गया था। जहाँ पर हुआ क्या कि जब पहले रोस्टर निकाला गया तो वहाँ पर आपका चौबीस हज़ार नौ सौ दो का निकाला गया था, फिर संशोधित रोस्टर फिर से निकाला गया तो वहाँ पर पच्चीस हज़ार पाँच सौ पाँच हो गई थी सीटें। तो अभी भी उस लेवल के बराबर नहीं हुई हैं जो स्टार्टिंग में नोटिफिकेशन निकाला गया था। आगे लिखा है कि पहले एक से पाँच का रिजल्ट होगा जारी, उसके तुरंत बाद छः से आठ का रिजल्ट होगा जारी। और रिज़ल्ट को लेकर के ये भी लिखा है कि माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का फाइनल रोस्टर आयोग को अभी नहीं हुआ है प्राप्त, तो ये अभी बाकी है। और रिज़ल्ट को लेकर के सबसे लास्ट लाइन में एक बात ये भी दोहराई गई है कि छठ खत्म होते ही रिज़ल्ट को लेकर के मिलेगा बड़ा अपडेट। तो ये मान के चलिए कि जो मिड आपका नवंबर है इसी में ही आपको कोई खबर रिज़ल्ट को लेकर के देखने को मिल सकती है, क्योंकि जो पंद्रह नवंबर की डेट है वो पहले से ही लगातार चलती आ रही थी। अब थोड़ा बहुत जल्दी हो जाता है तो हो सकता है इस रिज़ल्ट को लेकर के भी जल्दी जो है वो देखने को मिले। बाकी ये तो हमारे ओवरऑल अपडेट में कोई प्रश्न कमेंट में पूछ लीजिएगा। वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद।